Hello friends, this is Madhu and welcome to our YouTube channel aim with Madhu. दोस्तों, जो हम अपना टॉपिक कर रहे हैं भारत के पर्वत, ये उसका सेकंड पार्ट है। इससे पहले पार्ट में हम हिमालय के वर्गीकरण को देख चुके हैं, जिसमें हमने आयु के आधार पर और नदियों के वर्गीकरण के आधार पर हिमालय को बांटा था। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ पूर्व की श्रेणियां और प्रायद्वीपीय भारत की जो मुख्य श्रेणियां हैं उनको देखेंगे। अगर आपको यूपी टेट, सी टेट इन सभी के कंप्लीट नोट्स चाहिए तो आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। उसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए देखते हैं हम अपना टॉपिक। सबसे पहले बात करते हैं कि हिमालय के पूर्व से पश्चिम कौन कौन सी चोटियां हैं वो हम देखते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपको दे देंगे चोटियां और बोल देंगे कि पूर्व से पश्चिम में लगाइए इसको। तो सबसे पहले सबसे पूर्व में है नामचा बरवा पर्वत। जब हमने नदियों के बारे में पढ़ा था तो हमने ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में पढ़ा था। जो ब्रह्मपुत्र नदी जब तिब्बत में बहती है और भारत में प्रवेश करती है तो नामचा बरवा शिखर के पास से ही वो मुड़ती है। सबसे पूर्व में पड़ता है नामचा बरवा पर्वत, उसके बाद है कंचनजंगा, इसके बाद मकालू, फिर एवरेस्ट, अन्नपूर्णा और धौलागिरी। पूर्व से अगर हम पश्चिम की ओर लगाए हिमालय की जो चोटियां हैं, सबसे पूर्व में है नामचा बरवा, फिर कंचनजंगा, मकालू, एवरेस्ट, अन्नपूर्णा और धौलागिरी। ये क्रम आपको याद रखना है, आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। अब देखते हैं जो पूर्व में पर्वत श्रृंखलाएं हैं, जो पूर्व के राज्य हैं उनकी पर्वत श्रृंखलाओं को देखते हैं। सबसे पहले है पटकाई पर्वत श्रृंखला। पटकाई पर्वत श्रृंखला पूर्व में भारत और म्यांमार अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय सीमा पर है। आप देख सकते हैं मैप में कहां पर है पटकाई पर्वत श्रृंखला। ये है भारत और म्यांमार की जो सीमा है उस पर स्थित। इस पर्वत श्रृंखला की ऊंचाई हिमालय से काफी कम है। ये पर्वत श्रृंखला असम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय और मिजोरम में फैली हुई है। कौन कौन से राज्यों में? जो पूर्व के राज्य हैं जिसमें असम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय और मिजोरम है, ये पटकाई पर्वत श्रृंखला इन राज्यों में फैली हुई है। पटकाई जो पर्वत श्रृंखला है इसके तीन भाग हैं। कौन कौन से? पटकाई बूम, आप मैप में देख सकते हैं पटकाई बूम है, गारो खासी जैंतिया श्रृंखला है और तीसरी है लुशाई पहाड़ियां। पटकाई जो पर्वत श्रृंखला है ये तीन भागों में फैली हुई है। पटकाई बूम, गारो खासी जैंतिया जो मेघालय में पड़ती है आपके, और तीसरी है लुशाई पहाड़ियां।
नागा पहाड़ियां पूर्व में नागालैंड में स्थित है। नागा पहाड़ियां कहाँ है ये आप नाम से जान सकते हैं। नागा पहाड़ियां है नागालैंड में। ये भारत म्यांमार अंतरराष्ट्रीय सीमा पर स्थित है। ठीक है, तो जो पटकाई पर्वत श्रृंखला है वो कहाँ है? वो है पूर्व के जो हमारे राज्य है, भारत और म्यांमार की जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है उस पर स्थित है। और कौन-कौन से राज्य में फैली हुई है? असम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय और मिजोरम में ये फैली हुई है। इसके तीन भाग है। कौन-कौन से है? पटकाई बूम, गारो खासी जैंतिया जो मेघालय में है, और तीसरा है लुसाई पहाड़िया। पटकाई बूम, गारो खासी जैंतिया और लुसाई पहाड़िया। नागा पहाड़िया जैसे आपको नाम से ही क्लियर है, नागा पहाड़िया है नागालैंड में। नागा पहाड़िया कहाँ है? नागालैंड, नागालैंड में है। तो ये पूर्व की पहाड़ियां हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं अरावली पर्वत श्रेणी को। अरावली पर्वत श्रेणी जो है ये गुजरात से लेकर राजस्थान हरियाणा तक 800 किलोमीटर की लंबाई में फैली है। गुजरात से लेकर राजस्थान हरियाणा तक 800 किलोमीटर की लंबाई में ये फैली है। ये जो पर्वत श्रेणी है ये 570 मिलियन वर्ष पुरानी है। 570 मिलियन वर्ष पुरानी ये पर्वत श्रेणी है। ये भारत की ही नहीं विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में एक है। जो अरावली पर्वत श्रेणी है ये विश्व की सबसे प्राचीन जो पर्वत की श्रृंखला है उनमें से एक है। अरावली पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है gurusikhar. क्या नाम है? gurusikhar उसका नाम है और उसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी gurusikhar, उसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। और कहाँ स्थित है ये? ये राजस्थान में स्थित है और राजस्थान के भी ये सिरोही जिले में पड़ती है। अरावली जो पर्वत श्रेणी है ये कहाँ कहाँ फैली हुई है? गुजरात में, राजस्थान में और हरियाणा में ये फैली हुई है। और ये सबसे प्राचीनतम जो प्राचीन पर्वत श्रृंखला है उनमें से एक है। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? gurusikhar है। ऊंचाई है उसकी 1722 मीटर और ये राजस्थान में स्थित है। याद रखना है आपको कहाँ स्थित है? राजस्थान में स्थित है। अगली जो पर्वत श्रृंखला है वो है विंध्याचल श्रृंखला। विंध्याचल पर्वत श्रृंखला जो है ये पर्वत श्रृंखला बहुत पुरानी और मोड़दार है, जो कि गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और झारखंड में फैली हुई है। कहाँ कौन कौन से राज्यों में? गुजरात में, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और झारखंड में ये फैली हुई है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैले इसके कुछ हिस्से को भारनेर की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। जो इसकी कुछ पहाड़ियां हैं मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैली हुई है, उसको जाना जाता है भारनेर की पहाड़ियों के नाम से।
मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सीमा पर फैले इसके कुछ हिस्से को कैमूर श्रेणी के नाम से जाना जाता है। झारखंड में विंध्याचल के कुछ हिस्से को पारसनाथ की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। जो विंध्याचल श्रृंखला है, आप देख सकते हैं इमेज में, ये बहुत पुरानी है और मोड़दार है। ये फैली हुई है कौन-कौन से राज्यों में? गुजरात में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में और झारखंड में। जो इसका हिस्सा मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है उसको भारनेर की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है और कुछ हिस्से को कैमूर श्रेणी के नाम से जाना जाता है। झारखंड में विंध्याचल के जो हिस्से हैं उसे जाना जाता है पारसनाथ की पहाड़ियों के नाम से। किस नाम से जानते हैं? पारसनाथ की पहाड़ियों के नाम से। आप देख सकते हैं मैप में कैमूर की पहाड़ियां और पारसनाथ। पारसनाथ की जो पहाड़ियां है ये जैन मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। इस पहाड़ियों की जो ऊंचाई है वो है 1365 मीटर। पारसनाथ की जो पहाड़ियां हैं वो किसके लिए प्रसिद्ध है? जैन मंदिर के लिए प्रसिद्ध है और ऊंचाई इनकी 1365 मीटर है। एक बार इसको रिवाइज करते हैं। विंध्याचल जो पर्वत श्रेणी है, देख सकते हैं आप मैप में, ये है विंध्याचल पर्वत श्रेणी। ये फैली हुई है कौन-कौन से राज्यों में? गुजरात में, एमपी में, यूपी में और झारखंड में। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में जो इसका हिस्सा फैला हुआ है, कुछ को तो बोला जाता है भारनेर की पहाड़ी और कुछ को बोला जाता है कैमूर की पहाड़ी। भारनेर की पहाड़ी और कैमूर श्रेणी। और जो झारखंड में इसका हिस्सा है, आप देख सकते हैं मैप में, झारखंड में जो इसका हिस्सा है उसे जाना जाता है पारसनाथ की पहाड़ियों के नाम से। और जो ये पारसनाथ की पहाड़ियां है ये फेमस किस चीज के लिए है? जैन मंदिर के लिए। नेक्स्ट श्रेणी देखते हैं सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। कौन सी है? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है वो दक्कन के पठार का ही भाग है। दक्कन के पठार का ही भाग है सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। कौन सी पर्वत श्रृंखला दक्कन के पठार का भाग है? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। आप देख सकते हैं मैप में सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की लोकेशन को, जो तीन भागों में बड़ी है। पश्चिम में इसे राजपीपला की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में इसके भाग को महादेव की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है और पूर्व में छत्तीसगढ़ स्थित इसके भाग को जाना जाता है मैकाल पर्वत के नाम से। कौन से पर्वत के नाम से जानते हैं? मैकाल पर्वत के नाम से जाना जाता है। सतपुड़ा की जो श्रेणी है उसकी सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। कौन सी चोटी है सबसे ऊंची? धूपगढ़, जिसकी ऊंचाई है 1350 मीटर, जो महादेव की पहाड़ियों का हिस्सा है। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है, ऊंचाई है उसकी 1350 मीटर और यह हिस्सा है महादेव की जो पहाड़ियां हैं उसका।
इस श्रेणी के उत्तरी भाग पर नर्मदा नदी और दक्षिण भाग पर तापी नदी बहती है। अब देख सकते हैं मैप में जो ऊपरा ऊपरी हिस्सा है उस पर बहती है नर्मदा नदी और नीचे वाले हिस्से पर बहती है इसके तापी नदी। तो अब जो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है वो तीन भागों में बढ़ती है। कौन कौन सा? राजपीपला की पहाड़ी मध्य प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? महादेव की पहाड़ी, देख सकते हैं आप मैप में। और छत्तीसगढ़ में इसे जाना जाता है मैकाल पर्वत के नाम से। छत्तीसगढ़ में किस नाम से जाना जाता है? छत्तीसगढ़ में जाना जाता है इसको मैकाल पर्वत के नाम से। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इसकी? सबसे ऊंची चोटी है इसकी धूपगढ़। कौन सी है? धूपगढ़। और इसकी ऊंचाई है 1350 मीटर। 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है और ये स्थित है महादेव की पहाड़ियों में। कौन सी पहाड़ियों में? महादेव की पहाड़ियों में स्थित है। सतपुड़ा जो श्रेणी है इसके उत्तरी भाग में बहती है नर्मदा नदी और दक्षिणी भाग पर बहती है तापी नदी। ये भी आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं अजंता पर्वत श्रेणी की। ये पूरी तरह से महाराष्ट्र में स्थित है। इस पर्वत श्रेणी में स्थित गुफाएं जो है वो गुप्तकालीन चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। अजंता जो पर्वत श्रेणी है वो कहाँ है? ये पूरी तरह से पूर्ण रूप से महाराष्ट्र में स्थित है और इनकी जो गुफाएं इसमें स्थित है वो गुप्तकालीन चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कौन सी चित्रकला के लिए? गुप्तकालीन चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। सतमाला पहाड़ी हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला भी महाराष्ट्र में है। सतमाला पहाड़ी हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला कहाँ है? ये भी महाराष्ट्र में है। अब देखते हैं बालाघाट पर्वत श्रृंखला। बालाघाट जो पर्वत श्रृंखला है ये महाराष्ट्र कर्नाटक तक फैली हुई है। कहाँ फैली हुई है? महाराष्ट्र से लेके कर्नाटक तक फैली हुई है। ये पर्वत श्रेणी गोदावरी नदी और भीमा नदी के बीच जल विभाजन का कार्य करती है। जो बालाघाट पर्वत श्रृंखला है ये गोदावरी नदी और भीमा नदी के बीच में जल विभाजन का कार्य करती है। पश्चिमी तट पर स्थित पर्वत श्रृंखलाओं को पश्चिमी घाट मतलब कि सहाद, सह्याद्री पर्वत के नाम से जाना जाता है और पूर्वी तट पर स्थित जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उन्हें जाना जाता है पूर्वी घाट के नाम से। अजंता पर्वत श्रेणी के बारे में हमने पढ़ा है, ये पूर्ण रूप से महाराष्ट्र में स्थित है और सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जानी जाती है गुप्तकालीन चित्रकला के लिए। गुप्तकालीन चित्रकला के लिए ये विश्व प्रसिद्ध है।
सतमाला की जो पहाड़ियां हैं और हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला है, ये भी महाराष्ट्र में ही है। आपको ना किसी भी जगह की लोकेशन दे के पूछ सकते हैं, ऐसे पूछ सकते हैं कि सतमाला जो पहाड़ी है वो कौन से राज्य में स्थित है, तो इस तरह से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। बालाघाट जो पर्वत श्रृंखला है ये महाराष्ट्र और कर्नाटक में फैली हुई है और ये गोदावरी नदी और भीमा नदी के बीच कार्य करती है जल विभाजन का। एक क्वेश्चन और बन सकता है कि जो पश्चिमी घाट है उसे और दूसरे किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री के नाम से उसे हम जानते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है। अगली देखते हैं हम नल्लामलाई पहाड़ी। ये जो पहाड़ी है ये आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के दक्षिण में स्थित है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के दक्षिण में स्थित है, जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर फैली हुई है। नल्लामलाई पहाड़ी आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के दक्षिण में है और उत्तर से ये दक्षिण की ओर फैली हुई है। आप देख सकते हैं मैप में, यह है नल्लामलाई पहाड़ियां। ये कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में है और कृष्णा नदी के, ये कृष्णा नदी है, कृष्णा नदी के दक्षिण में स्थित है। नेक्स्ट है जावदी पहाड़ियां। जावदी जो पहाड़ियां हैं ये तमिलनाडु राज्य के उत्तर में स्थित है। कहाँ स्थित है? ये रही, आप मैप में देखिए, ये है जावदी पहाड़ियां, ये स्थित है तमिलनाडु राज्य के उत्तर में। नेक्स्ट है नीलगिरी पहाड़ियां। नीलगिरी जो पहाड़ियां हैं ये पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जहां आकर मिलते हैं उसको बोला जाता है नीलगिरी। वहां ये पहाड़ियां स्थित है जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट आकर मिलते हैं। ये जो पहाड़ी है ये केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक राज्य में फैली हुई है। कौन-कौन से राज्य में? केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य में ये फैली हुई है। नीलगिरी की जो पहाड़ियां हैं इन्हें पहाड़ियों की रानी के नाम से भी जाना जाता है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो है डोडा बेटा। कौन सी चोटी है? डोडा बेटा इसकी सबसे ऊंची चोटी है और उसकी ऊंचाई है 2637 मीटर। 2637 मीटर उसकी ऊंचाई है, जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। प्रसिद्ध डोडा जो जनजाति है वो यहीं निवास करती है। नीलगिरी पहाड़ियों को पहाड़ियों की रानी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी सर्वोच्च जो चोटी है वो है डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई है 2637 मीटर, जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। जो डोडा जनजाति है टोडा, वो भी यहीं निवास करती है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है।
अब एक बार रिवाइज करते हैं, नल्लामला की जो पहाड़ियां हैं नल्लामलाई की, वो कहाँ है? वो आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के दक्षिण में है। जावदी की पहाड़ियां तमिलनाडु में है। नीलगिरी की पहाड़ियां वहां हैं जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट आकर मिलते हैं। ये तीन राज्यों में फैली हुई है, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक। नीलगिरी की पहाड़ियों को पहाड़ियों की रानी के नाम से भी जाना जाता है। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है नीलगिरी की पहाड़ियों की? वो है डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई है 2637 मीटर और ये भारत की, दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है और इन्हीं पहाड़ियों पर निवास करती है टोडा जनजाति। नेक्स्ट देखते हैं अन्नामलाई की पहाड़ियां। ये जो पहाड़ियां हैं ये केरल एवं तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है। कहाँ स्थित है? केरल और तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है। इसकी सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी कौन सी है? अनाईमुडी इसकी सबसे ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई है 2695 मीटर। ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और अभी हमने पढ़ा है दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है डोडा बेटा। अन्नामलाई की जो पहाड़ियां हैं ये केरल और तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है, आप देख सकते हैं मैप में। नेक्स्ट है कार्डमम की पहाड़ियां। ये पहाड़ियां जो हैं ये केरल और तमिलनाडु में विस्तृत है। ये भारत की अंतिम पहाड़ियां हैं। कार्डमम की पहाड़ियों पर इलायची की खेती की जाती है। किसकी? इलायची की खेती की जाती है, इसलिए इसे इलायची पहाड़ी के नाम से भी जाना जाता है। इलायची की पहाड़ी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस पे इलायची की खेती की जाती है। आप देख सकते हैं मैप में, ये है कार्डमम की पहाड़ियां। मैप में देखिए आप नीचे की ओर ये कार्डमम की कार्डमम की पहाड़ियां हैं और इसे इलायची की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है। पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का जो सर्वोच्च शिखर है वो है महेंद्रगिरी, लेकिन जबकि जो पश्चिमी घाट है उसका सर्वोच्च शिखर कौन सा है? अनाईमुडी। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर महेंद्रगिरी है और पश्चिमी घाट का है अनाईमुडी। अन्नामलाई की पहाड़ियों का अभी हमने जिक्र किया है। अन्नामलाई की जो पहाड़ियां है वो केरल और तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है। इसकी सबसे ऊंची जो चोटी है वो अनाईमुडी है। कितनी ऊंचाई है? 2695 मीटर इसकी ऊंचाई है और दक्षिण भारत की ये सबसे ऊंची चोटी है। दक्षिण भारत की ये सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट हमने देखा कार्डमम की पहाड़ी। कार्डमम की पहाड़ी फैली हुई है केरल और तमिलनाडु राज्य में और भारत की ये अंतिम पहाड़ियां हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें कि इस पर इलायची की खेती की जाती है, इसलिए इसे इलायची की पहाड़ी के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट है कि पूर्वी जो घाट है उसका सर्वोच्च शिखर है महेंद्रगिरी। ये भी आपको ध्यान रखना है, पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर महेंद्रगिरी है, जबकि पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर है अनायमुडी। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। कोई सा भी आपको इस तरह से पहाड़ी देकर उसका शिखर पूछ सकते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके कई बार बनते हैं। नेक्स्ट पहाड़ी है मांडव की पहाड़ियां। ये गुजरात के काठियावाड़ में स्थित है। कहाँ है? गुजरात के काठियावाड़ इलाके में स्थित है मांडव की पहाड़ियां, देख सकते हैं आप मैप में। इसके बाद देखते हैं सेवराय पहाड़ियां। सेवराय जो पहाड़ियां हैं ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इनका विस्तार 50 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। सेवराय की पहाड़ियां कहाँ हैं? यह है तमिलनाडु में। नेक्स्ट पहाड़ियां हैं नामचा बरवा पर्वत। नामचा बरवा जो पर्वत है वो भारत के अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत बॉर्डर पर स्थित है। कहाँ है? भारत के अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत बॉर्डर पर यह स्थित है, जो कि हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है। नामचा बरवा जो है वो हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है सैंडल पीक। कौन सी है? सैंडल पीक है। लेकिन लक्षद्वीप की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है नार्ची, नार्चो। लक्षद्वीप की सबसे ऊंची चोटी नार्चो है और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है सैंडल पीक। मांडव की पहाड़ियां कहाँ है? मांडव की पहाड़ियां स्थित है गुजरात का जो काठियावाड़ का इलाका है वहां स्थित है। सेवराई की पहाड़ियां तमिलनाडु में है। नामचा बरवा जो है हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है और अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत के बॉर्डर पर स्थित है। अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है सैंडल पीक। आप देख सकते हैं सैंडल पीक अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है और लक्षद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नार्चो। तो यहाँ आपका पर्वत पहाड़ियों का टॉपिक कंप्लीट होता है। मैंने दो पार्ट में इस पूरे टॉपिक को कवर करा दिया और अच्छे से एक एक पॉइंट मैंने इसमें इंक्लूड किया है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कि किस तरह से पहाड़ियों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें।